हाय एवरीवन, एक बार फिर से आपको वेलकम करेंगे आपके अपने channel classic entertainment premium channel पर, जहां हम लेकर आए हैं आपकी फेवरेट राइटर HazelShah के novel Dark Love Secret की डबल एपिसोड। जी बिल्कुल, आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए डबल एपिसोड, यानी कि एपिसोड 8 और एपिसोड 9। तो जल्दी से जो है आज की एपिसोड्स को रीड करते हैं और मुझे लगता है कि आज की एपिसोड्स बड़ी स्पेशल होने वाली हैं। और आपको क्या लगता है ये भी आपको नॉवल पढ़ने के बाद पता चल ही जाएगा। तो जल्दी से आज की एपिसोड्स को स्टार्ट करते हैं। Dark Love Secret written by HazelShah, episode 8 and 9। Open the door Aavi. उसने दरवाजे पर दोनों हाथ मारने के बाद प्यार से उसे पुकारा, लेकिन अंदर से कोई जवाब नहीं आया था। क्या बात है आवी, कुछ तो कहो, यूं कमरा लॉक करके तुम बस मुझे परेशान कर रही हो। उसने एक मर्तबा फिर कोशिश की कि अंदर से शायद वो कुछ बोले, लेकिन दूसरी तरफ की मुसलसल खामोशी इसे हौलाने लगी। कुछ दिन पहले ही तो उसकी तबीयत ख़राब हुई थी और वो बेहोश हो गई थी, तो क्या कहीं फिर से तो वो बेहोश नहीं हो गई? ये बात जहन में आते ही उसने पल नहीं लगाया था एक्स्ट्रा की से डोर अनलॉक करने में। एक झटके से डोर खोलकर रूम में दाखिल होते उसने दरवाज़ा बंद किया और उसकी सीधी नज़र बेड पर पड़ी, जहां आवी औंधे मुंह बिस्तर पर पड़ी हुई थी। वो बदहवास सा उसकी जानिब दौड़ा, लेकिन करीब आने पर उसका हलक तक आता दिल वापस अपनी पोजीशन में आया था, लेकिन दिल दुख और तकलीफ़ से भर गया कि वो हिचकोले खाते बदन के साथ घुटी घुटी आवाज़ में रो रही थी। आवी मेरी जान, क्या हुआ है? क्यों अपने बीबी की जान निकाल रही हो? इसके करीब बैठते वो प्यार से इसके सर पर हाथ फेरता बेबसी घुले लहजे में बोला तो वो गुस्से में उठकर बैठ गई। उलझे बिखरे बाल, उसका बेतहाशा सुर्ख चेहरा और आंखों से बहते लगातार आंसू, उसका सिसकता और लरसता वजूद बदर जान के दिल पर जैसे चोट सी पड़ी। आवी, उसने तड़प कर उसे पुकारा और जैसे ही उसका हाथ थामना चाहा उसने बदर जान का हाथ झटक दिया। मैं कुछ नहीं हूँ आपकी, छोड़ दे मुझे। वो एकदम ही बेड से उठ खड़ी हुई और उसकी जानिब से रुख फेर कर खड़ी हो गई, जबकि उसकी ये बात तीर की तरह उसके दिल में गड़ी थी। तो वो सिरस से उठकर उसके सामने जा खड़ा हुआ। बग़ैर कसूर के सज़ा सुना रही हो? इसके दोनों बाजुओं पर गिरफ्त मजबूत करके वो इसे अपने नज़दीक ले आया तो एक पल को आवी की सांसें थमी थीं। कितने दिनों से मुझे बेरुखी की मार मार रही हो, बता क्यों नहीं देती हो जो तुम्हारे दिल में चल रहा है? क्या ख़ुद को और मुझको अजियत की सूली पर टांगा हुआ है?
वो जैसे अब इस सबसे थकने लगा था। जिम्मी को पसंद करती हो? तुम्हें उससे मोहब्बत। बस करें आप। वो उसके बाजू झटकती हलक के बल चीखी थी। आपकी हिम्मत भी कैसे हुई अपनी Aawi को किसी और के साथ मंसूब करने की? दोनों हाथों से उसके गिरेबान को थामे वो उसकी भूरी आंखों में देख शेरनी की तरह दहाड़ी थी, जबकि वो इसके इस कदर शदीद रिएक्शन पर हक्का बक्का सा रह गया था। Aawi? मर गई आपकी Aawi ये बात सुनकर। वो उसका गिरेबान एक झटके से छोड़कर उससे पीछे हुई तो बदरजान की बर्दाश्त बस इस एक जुमले की मार हुई। उसने झपट कर उसका बाजू अपनी गिरफ्त में लिया और झटका देकर उसे खुद के नज़दीक तरीन कर लिया, यूं कि उन दोनों का अक्स एक दूसरे की आंखों में वाज़ेह नज़र आने लगा। दोनों ही गुस्से में एक दूसरे के नज़दीक तरीन आ चुके थे, यूं कि थोड़ा भी हरकत करते तो दोनों के लब आपस में टकरा जाते। जिम्मी नहीं तो कौन है वो? उसकी आवाज़ सरगोशी में ढली। आप हैं मेरी पहली और आखिरी मोहब्बत। ये एतराफ़ करते उसकी दाईं आंख से एक शफ़्फ़ाफ़ मोती निकल कर उसके गाल पर फिसल गया, जबकि इस इज़हार पर बदरजान जैसे बर्फ़ का मुजस्समा बन गया था। अक्कू जान तो खामोशी से उठकर वहाँ से जा चुकी थीं, अलबत्ता दाऊद उसे खा जाने वाली नज़रों से घूरे जा रहा था। उसने उसे इग्नोर ही किया और खामोशी से उठकर बाहर निकल आई थी कि इसे एकदम अजीब सा घुटन का एहसास हो रहा था। शादी का फ़ैसला लेना उसके लिए आसान नहीं था, बस मजबूरी में उसे ये कड़वा घूंट पीना पड़ रहा था। उसे इल्म था कि बदर उसे कहीं जाने नहीं देगा और दाऊद उसे यूं ही परेशान करता रहेगा। इसी सबसे बचने के लिए उसने दिल पर पत्थर रख कर शादी के लिए हामी भरी थी। न जाने कब तक वो लॉन में चहलकदमी करते गहरी सोचों में गुम रहती कि एकदम ही किसी ने जारिहाना अंदाज़ में उसका बाजू खींचा तो वो कटी डाल की तरह सामने वाले वजूद के चट्टानी सीने से टकरा गई। एक पल को ज़हन माऊफ हुआ, लेकिन अगले ही पल उसने बिखरे आसाब यकजा किए थे। वो मखसूस कलोन की दिल फ़रेब महक से जान चुकी थी कि सामने वाला कौन है। अब क्या मसला है तुम्हें? वो बुरी तरह भुनाई थी। मुझे मसला नहीं, मसाइल तो तुम्हें दरपेश हैं। क्या सोच कर तुमने शादी के लिए हामी भरी है? इसका बाजू छोड़ वो इस मर्तबा उसके कंधे दबोच कर उसके चेहरे पर झुका, जैसे अपनी स्याह आंखों से निकलते शोलों से उसे जला कर भस्म कर देना चाहता हो।
उसका ऐसा जलाली रूप देख बेला का खून खुश्क हुआ था। देखो, तुम्हें मेरा यहाँ आना पसंद नहीं है और मैं ये बात अच्छे से जानती हूँ। तुम मुझसे, मेरे बाप से नफ़रत करते हो, मुझे इस बात का भी इल्म है, मगर यहाँ मेरी मौजूदगी जितनी तुम्हारे लिए आसाब शिकन है, उतनी ही मेरे लिए भी कड़ी आजमाइश है। बस इसका यही हल है कि मैं शादी करके यहाँ से चली जाऊँ। इस तरह तुम भी खुश हो जाओगे और मुझे भी तुम्हारी तखरीब कारी से निजात मिलेगी। इस मर्तबा वो सुलह जो अंदाज़ में बोल रही थी। उसका लहजा नर्म था और अल्फाज भी उसने कोशिश करके मुनासिब ही रखे ताकि मुकाबिल भड़के ना। क्या मतलब है इस बात का? तुम बी ब्रो से शादी नहीं कर रही? बाकी बातों को फ़िलहाल इग्नोर किए उसने बस यही बात पकड़ी थी। मैं क्यों उनसे शादी करने लगी भला? वो शौक में घिरी एकदम ही ऊंचा बोल पड़ी तो वो इसके शाने छोड़कर इससे चंद कदमों की दूरी बना गया। तो तुम्हें फिर बी ब्रो ने किसका प्रपोज़ल दिया है? बालों में हाथ फेरता दायां पैर ज़मीन पर टैप करते वो मुज़्तरिब सा पूछ रहा था। उनके कोई जानने वाले हैं शेख उबैद। जब वो पाकिस्तान आए थे अम्मी अब्बू के इंतकाल पर तो मेरे अकेले रह जाने पर वो मेरे लिए काफ़ी फ़िक्रमंद थे। जब ही उन्होंने मेरे सामने ये प्रपोज़ल रखा था। ये फैमिली दुबई में मुकीम है और उनकी देखी भाली है, तो वो चाहते हैं कि मैं शेख उबैद से शादी कर लूँ। मैंने उनसे कहा अभी फ़िलहाल मुझे सुकून से पेपर्स देने दें, इसके बाद मैं सोच समझ कर उन्हें जवाब दे दूँगा दे दूँगी। इसी बात का जवाब मैंने आज उन्हें डाइनिंग टेबल पर हाँ की सूरत दिया और आप न जाने क्यों ये समझे कि बदर ने अपना प्रपोज़ल मुझे दिया है और मैंने उनका प्रपोज़ल कबूल कर लिया है। मतलब ये तो हद ही हो गई। मुझे तो लगता है Aawi ने भी मेरी बात का यही मतलब लेकर यूं अजीब सा रिएक्शन दिया। वो जैसे सारी बात की तह तक पहुंच चुकी थी, जबकि दाऊद सुन आसाब के साथ खड़े का खड़ा रह गया था। बेला की शादी का सुनकर और यहाँ से जाने की खबर पर उसे तो खुश होना चाहिए था, लेकिन वो खुश क्यों नहीं था? ब्लैक प्लेन कुर्ता शलवार में मल्टी कलर का दुपट्टा शानों पर फैलाए घने बालों की चोटी किए नेचुरल इनोसेंट फेस के साथ वो ऑफिस लुक से बिल्कुल हटकर घरेलू हुलिये में उसके दिल के दरवाजे पर मुसलसल दस्तक दे रही थी। वो जैसे पल पल अनदेखे सहर में जकड़ा जा रहा था।
जबकि दूसरी तरफ बेला खुद पर उसकी नज़रों का इर्तिकाज़ महसूस करती कुछ नर्वस सी होने लगी तो जल्दी से बोल पड़ी, देखो दाऊद, हमारे बीच में कोई टेंशन नहीं चाहती मैं। मुझे चंद दिन यहाँ सुकून से गुजार लेने दो, फिर इसके बाद तो मुझे चले ही जाना है। वो मिन्नत आमेज़ लहजे में कहती अंदर जाने को वापस पलट गई थी, जबकि दाऊद ने उसे नज़रों से ओझल होने तक खामोशी से देखा था। वो किसी राज की तरह उसके दिल में उतरी थी। अब बस उसे इस राज को खोजना था। हाँ आप, मुझे आपके सिवा कुछ याद नहीं है और ना मैं आपके सिवा कुछ याद रखना चाहती हूँ। आपके करीब होना, मेरा ख़याल रखना, मुझे किसी अज़ीज़ तरीन शय की तरह संभालना, ये सब यहाँ यहाँ आपका मुकाम बहुत बुलंदो बाला कर गया है। इसने अपने दिल की जानिब अंगुश्त शहादत की तो वो कई लम्हे यूं ही बेहिस्सो हरकत उसे देखे गया। पहले दिल में उठ रहे इस जज्बे से मैं अनजान थी, लेकिन जब जान गई तो आपसे क्या ख़ुद से भी भागने लगी। ख़ाइफ हो गई अपने बदलते एहसास से कि लोग क्या कहेंगे, आप क्या समझोगे। इन सब बातों का स्ट्रेस मैंने अकेले बर्दाश्त किया, लेकिन ये बर्दाश्त नहीं कर सकती कि आप किसी और के हो जाएं। वो उस दिन पार्टी में वो लड़की आपसे जिस तरह मिली, मेरी सांसें सीने में घुट सी गईं। उसका इस्तेहकाक जताता अंदाज़ और उसकी नज़रों की लपक ने पल में मुझ पर ये भेद खोला कि आप बस मेरे हैं, मेरे सिवा आप पर किसी का हक नहीं। जानते हैं, मैं बेला के यहाँ आने से इनसिक्योर फील करने लगी थी। वो इसके मज़ीद करीब होती उसकी आंखों में अपनी नमकीन पानियों से भरी बेबी ब्लू आइज़ को गाड़े बोली थी। ऐना जब आपको लेकर अपने ख़यालात का इजहार मेरे सामने करती थी तो मुझे परवाह नहीं होती थी, क्योंकि आपने हमेशा मेरी दोस्त की तौर पर उसे ट्रीट किया है। उसका उसके साथ आपका रवैया हमेशा शफ़क़त आमेज़ रहा, लेकिन बेला के साथ आपका दोस्ताना रवैया और आज शादी की बात ने मुझे बहुत हर्ट किया है। मैं मर रही हूँ। ये तकलीफ़ मेरी बर्दाश्त से बाहर है कि आप किसी और के हो जाएंगे। वो जैसे बोलते बोलते निढाल होती गिर ही जाती कि बदरजान ने सिरत से उसे थाम कर अपने सीने में भींच लिया। यूं कि आवी के जलते तड़पते दिल को सुकून आ गया। वो बहती आंखों से पुरसकून होती उसकी कमर के गिर्द बाजू लपेटे आंखें मूंद गई थी जब ही बदरजान की भारी बारोब आवाज़ इसकी समाअत की नज़र हुई। बेला बिल्कुल मेरी छोटी बहन की तरह है और वो प्रपोज़ल मेरा नहीं बल्कि शेख उबैद का है। वही शेख उबैद जिसने तुम्हें मेरी फरमाइश पर।
वही शेख उबैद जिसने तुम्हें तुम्हारी फरमाइश पर दुबई के बुर्ज खलीफा की सैर करवाई थी। व्हाट? उसे ये बात सुनकर एकदम झटका लगा तो वो उससे दूर होने लगी, लेकिन बदर जान की पकड़ मजबूत थी। अब कहाँ, इस खूबसूरत इकरार के बाद बस तुम मेरी हुई, तुम पर मेरे नाम की मोहर समझो लग चुकी है। अब तुम खुद भी चाहो तो मेरी किंगडम से आज़ादी मुमकिन नहीं। अब तुम्हारा मस्कन यही बाहें हैं। उसके कान में मुंह दिए उसका एक एक लफ्ज़ शिद्दत से पुर सरगोशाना था। जबकि उसके इस मर्तबा वो बुरी तरह घबरा कर धड़ धड़ करते दिल के साथ उसके हसार में कैद दम साध गई थी। आवी की तेज़ धड़कनें उसके सीने में जैसे मुदगम सी हो रही थीं। जब ही बदरजान ने नरमी से उसे खुद से अलग किया तो वो बुरी तरह खिफ़्फ़त का शिकार होती चेहरा मुकम्मल झुका गई थी। अपने बेहद जज्बातीपन में वो राज उस पर आश्कार कर गई थी जो वो उस समेत सारी दुनिया बल्कि ख़ुद से भी छुपाए बैठी थी। बदरजान ने उसके चेहरे के दोनों अतराफ़ अपने हाथ जमा कर उसका चेहरा ऊपर किया, लेकिन आवी ने अपनी आंखें सख्ती से मीच ली थीं। वो कम अज़ कम अब बदरजान का सामना करने की हिम्मत खुद में नहीं पा रही थी। बदरजान अच्छे से उसकी कैफियत को समझ रहा था, जब ही उसके लबों पर बड़ी दिल आवेज़ मुस्कुराहट नमूदार हुई थी। तुम्हें तो कुछ दिनों पहले ही अपनी मोहब्बत का इदराक हुआ है और मुझे देखो, हमेशा से इस दिल की अव्वलीन चाहत रही हो तुम। उफ़ इस इकरार ने गोया उसे नई ज़िंदगी बख्श कर उसके रगो पे में एक सुकून की लहर दौड़ा दी थी। ये बदरजान का इकरार नहीं, उसकी ज़िंदगी का हासिल था। तुम्हारे सिवा कभी किसी और का ख़याल इस दिल को छूकर नहीं गुज़रा। जब से तुम इस दिल के लिए हलाल हुई तो ज़िंदगी की हर सन्फ़ नाज़ुक इस दिलो नज़र के लिए हराम हो गई। मत सोचो कि लोग क्या कहेंगे या क्या कहते हैं, ये सोचो कि तुम्हारे दिल की धड़कनें क्या कहती हैं और बस वो सुनो जो मैं कह रहा हूँ। उसके माथे से माथा जोड़े वो कोई साहिर बना इस पर फसूं तारी कर रहा था, जबकि वो सुर्खी माइल चेहरे के साथ किसी मोम की तरह उसके लफ्ज़ों की हिद्दत से पिघलती जा रही थी। उसे अब बेइंतहा शर्म महसूस हो रही थी, जब ही इस बेइंतहा कुर्बत पर जब उसकी।
सांसों का तालमेल एक हो रहा था। उसने किसमिसा कर निकलना चाहा तो बदरजान ने धीरे से अपने अनाबी लब उसके माथे पर ज़ब्त किए थे। गोया उनके बीच इस खूबसूरत रिश्ते पर मोहर लग चुकी थी। इस महकते लम्स की हिद्दत हावी ने आवी ने अपनी रूह में तहलील होती महसूस की और इससे चंद कदम की दूरी बनाती धीरे से आंखें वा की तो उसकी नज़रें सीधी बदरजान के जज्बे लौटाती बोलती आंखों से टकरा कर सिरत से वापस लौट आई। आप प्लीज़ अब जाएं यहाँ से। वो यकदम ही शर्म से मगलूब होती उसकी जानिब से पुश्त फेर गई। तुम मुझसे शर्मा रही हो आवी? हैरानगी भरी संजीदगी से पूछते उसके खूबरू चेहरे पर बड़ी शोख सी मुस्कुराहट रकम थी। धानी रंग प्लेन ट्राउज़र शर्ट पर गले में हम रंग फूलदार स्टॉलर डाले वो अपने दिलकश सरापे के साथ उसके आसाब पर खुशकुन असर छोड़ रही थी। आवी की लंबी बलदार चोटी उसकी पुश्त पर नागन की तरह दिखती इसके दिल को गोया रफ्ता रफ्ता खुद में जकड़ रही थी। उसका संदली वजूद धीरे धीरे जज्बात के सबब गोया कपकपा सा रहा था। बदरजान की आंखों में अपनी अव्वलीन चाहत के लिए एक खुमारी उतरी थी। उसने कभी नहीं सोचा था कि आवी खुद उससे मोहब्बत का इजहार करेगी। ये सब बहुत अचानक शॉक्ड कर देने वाला लम्हा था, लेकिन ये इंकशाफ बहुत खूबसूरत था, इतना खूबसूरत जैसे किसी खुश रंग फूल पर कोई तितली बैठी हो। इससे पहले कि फ़ुसून खेज़ लम्हों के सबब वो बहक कर कोई गुस्ताखी सरज़द करता, उसने तेज़ी से कदम वापस मोड़े और दूसरे ही लम्हे कमरे से बाहर निकल गया। रूम का डोर बंद होने की आवाज़ पर वो सिरत से पलटी और देखा कि बदरजान जा चुका था। क्या वो मेरे इस तरह कमरे से उन्हें जाने का कहने पर खफा तो नहीं हो गए? उसे नई फ़िक्र लाहक हुई। नहीं, बीबी मुझसे कभी नाराज़ नहीं हो सकते, इस बात का मुझे पक्का यकीन है। यकीनन उन्होंने मेरी बात का मान रखा है। इस मर्तबा वो मुतमईन होती ढीले बदन के साथ धड़म से बेड पर गिरने के से अंदाज में पूरे बाजू वा किए पड़ी हुई थी। उफ़, मुझे बीबी से मोहब्बत हो गई है और मैंने उनके सामने इकरार भी कर डाला। उसने शर्माते हुए अपने मुंह पर दोनों हाथ रख लिए, फिर एक झटके से चेहरे से हाथ हटाती वो करंट खाकर उठकर बैठी थी। ओ शिट, बेला ने मेरे इस जज्बाती रिएक्शन के बारे में क्या सोचा होगा। उफ़ उफ़, मैं कितनी पागल हूँ। खुद से छुपाते छुपाते मैंने अपनी मोहब्बत का ढंढोरा सारे आलम में पीट डाला। वो बेचारगी से खुद कलामी करती अपने हाथों में अपना सर गिरा गई थी।
जारी है। जी तो रीडर्स, ये तो थी एपिसोड एट। तो अब पढ़ते हैं एपिसोड नाइन को और देखते हैं कि एपिसोड नाइन में क्या होने वाला है। Dark love secret written by HazelShah, episode nine. ये सुबह का वक्त था जब बदरजान, दाऊद और बेला ऑफिस जाने को रेडी होकर डाइनिंग टेबल पर आगे पीछे आते अपनी अपनी कुर्सी संभाल कर बैठे थे। आवी अभी तक आई नहीं थी। अकूजान अलबत्ता टेबल पर गर्मा गर्म नाश्ता मेड के ज़रिए चुनवा रही थी जब बदरजान ने संजीदगी से बात शुरू की। आज शाम शेख उबैद यहाँ पहुँच रहा है। अकूजान, आप प्लीज़ गेस्ट रूम रेडी करवा दीजिएगा, वो कुछ दिन यहीं रहेगा। बेला, तुम उसे ज़्यादा से ज़्यादा वक्त दोगी ताकि तुम दोनों एक दूसरे को समझ लो। इसके बाद ही हम निकाह की डेट उसके पेरेंट्स के साथ मिलकर फ़ाइनल करेंगे। वो एक साथ उन दोनों से मुखातिब हुआ तो दोनों ने एक साथ ही धीमी सी मुस्कान पास करते इस बात में गर्दन हिला दी थी, जबकि शेख उबैद की आमद का सुनकर डी के अंदर बाहर गोया एक आग सी भड़क उठी थी। उसने चुभती नज़रों से बेला का मुतमईन चेहरा देखा। इतने में आवी धीरे से सबको सलाम करते अपनी कुर्सी पर बैठ चुकी थी। उसके अंदाज में एक झिझक थी जिसे महसूस करते बदरजान ज़ेर लब मुस्कुराया था। पहले वो मोहब्बत के इंकशाफ पर उससे छुप रही थी और अब इजहार करने के बाद भी उसका यही हाल था। वो मुसलसल इससे कतराई कतराई सी थी। येलो कलर के फूलदार फुल स्कर्ट पर ग्रीन स्ट्रॉलर लिए बालों की पोनी बांधे वो सादगी में भी बदरजान के दिल पर क़यामत बरपा कर रही थी। मैं एक और बात भी आप सबके गोश गुजार करना चाहता हूँ। उसकी भारी बारोब आवाज़ पर आवी के ब्रेड पर मार्जन लगाते हाथ पल भर को ठहरे। अलबत्ता बाकी तीनों ने उसको मुंतज़िर नज़रों से देखा था। इस दौरान न जाने क्यों आवी का दिल ज़ोरदार अंदाज में धड़का था, क्योंकि बदरजान की नज़रें वो ख़ुद पर अच्छे से महसूस कर रही थी। बेला और शेख उबैद की डेट फ़िक्स वाले दिन मैं अपनी शादी की डेट का ऐलान भी करने वाला हूँ। उसके इन अल्फाज पर जहाँ उन तीनों को खुशगवार अंदाज में शौक लगा, वहीं आवी के हाथ से बटर नाइफ़ छूट कर प्लेट में जा गिरी थी, जिसके सबब एक शोर सा उठा तो सबने एक साथ मैकानिकी अंदाज में गर्दनें घुमाकर उसके रंग उड़े चेहरे को देख वापस अपनी नज़रें बदरजान के चमकते चेहरे की जानिब मरकूज़ कर ली। निकाह के लिए एक अदद लड़की दरकार होती है, ये बात आपके इल्म में है ना बीब्रो?
दाऊद ने शौक से निकलते संजीदगी से उसे याद दिलाया। हाँ बिल्कुल लड़की है और आप सब उसे जानते हैं, बल्कि बेइंतहा उसे चाहते भी हैं, लेकिन आप सब की चाहत मेरी मोहब्बत का मुकाबला नहीं कर सकती है। इसकी भूरी आंखें आवी के दिलकश वजूद का तवाफ़ कर रही थीं, जबकि लबों पर बड़ी जानलेवा सी मुस्कुराहट थी उसके। यानी आप आवी की बात कर रहे हैं, मैंने ठीक कहा ना? बेला पल में चहकी तो आवी का चेहरा भी पल में सुर्ख पड़ गया, जबकि शर्म व हया से मगलूब होते उसकी ठोड़ी सीने से जा मिली थी। मेरी दिली ख्वाहिश आज पूरी हो गई। जुग जुग जियो मेरे बच्चों। अकूजान ने पल में खुशी के बेबहा एहसास तले अपनी जगह से उठकर आवी की जानिब बढ़ी और उसका चेहरा अपने दोनों हाथों से थाम कर उसके माथे को चूम कर भीगे लहजे में उन्हें दवा दुआ देने लगी, जबकि आवी उनके गिर्द बाजू लपेट कर उनके सीने में मुंह छुपा गई। गले मिले बीब्रो, आज से मैं आपका ऑफिशियल साला आधा घर वाला हो गया हूँ। अपनी जगह से उठकर वो शोख भरे लहजे में कहता बदरजान की जानिब बढ़ा तो उसने भी अपनी जगह से छोड़कर उसके लिए अपनी बाहें वा की कर दी। मैं आप दोनों के लिए बहुत बहुत खुश हूँ। मेरी दरीना ख्वाहिश आज समझो पूरी हुई। उसके गले लगे लगे वो नम सरगोशियाना भारी लहजे में बोला तो बदर जान ने थपकी के अंदाज में उसकी कमर पर दो हल्के हल्के धमूके जड़े थे। संभालो खुद को, वो संजीदगी से बोला तो दाऊद ज़ब्त से सुर्ख पड़ती आंखों के साथ उससे अलग होता आवी की जानिब बढ़ गया था। तो इसलिए उस दिन आवी मेरी प्रपोज़ल वाली बात पर अपसेट हुई थी, क्योंकि वो आपसे मोहब्बत करती हैं। खैर, एक बात माननी पड़ेगी, आप दोनों की जोड़ी वर्ल्ड की बेस्ट जोड़ी होगी। वो उन दोनों को लेकर बेइंतहा खुश थी और ये खुशी उसके हर हर अंदाज से गोया झलक रही थी। दाऊद के करीब आने पर अकूजान उसे छोड़कर अलग हुई तो दाऊद ने इसके करीब होते उसके सर पर शफ़क़त का हाथ रखा। तुम यूं ही डर रही थी आवी, देखो तुम्हारी मोहब्बत का राज पा लेने के बाद बीब्रो ने कैसे तुम्हें अपने नाम कर लिया। अब भी कोई ख़दशा है दिल में? इसके नर्म मगर संजीदगी से पूछे गए सवाल पर उसने झट नफ़ी में सर हिलाया तो वो खुशगवार अंदाज में हंस दिया और झुककर उसका सर चूमा। तुम बदर ब्रो के साथ हमेशा हमेशा खुश रहोगी, क्योंकि इस पूरी दुनिया में उनसे ज़्यादा कोई तुमसे मोहब्बत नहीं करता।
दाऊद की संजीदगी से कही बात पर उसने झटके से सर उठाकर उसकी काली चमकदार आँखों में हैरानगी से देखा था। जिस तरह मैं तुम्हारी मोहब्बत के राज़ का अमीन बना था ना, बिल्कुल इसी तरह मैं बरसों से उनके राज़ का भी अमीन हूँ। सरगोशी नुमा लहजे में कहते वो मुस्कुराता हुआ पलट गया तो आवी ने एक चोर नज़र बदरजान पर डाली थी, जिसके चेहरे से मुस्कुराहट ही जुदा नहीं हो रही थी। वो अकू जान से प्यार लेता ना जाने उनके कान में क्या कह रहा था कि उन्होंने हंसते हुए इसके चौड़े शाने पर प्यार भरी धप रसीद की थी। सब खुश और मुतमईन थे जब ही अपने करीब बेला को आते देख वो नर्वस सी उठ खड़ी हुई। मैं बहुत खुश हूँ आवी तुम्हार तुम दोनों के लिए। मोहब्बत से उसे गले लगाती उसके लहजे में फ़कत खलूस ही खलूस था, जिसे महसूस करते वो शर्मिंदा हो गई। मैं माजरत चाहती हूँ उस दिन के लिए, ख्वामखा मैंने ओवर रिएक्ट करके आपकी खुशी को कम कर डाला। अरे सॉरी क्यों कर रही हो, मेरी कौन सी शेख उबैद से दिली वाबस्तगी है, वो तो बस बदरजान के कहने पर मैं एक अच्छी मशरकी लड़की की तरह सर झुका रही हूँ। वो उससे अलग होती नर्म गोई से बोली तो वो उसकी बात सुनकर धीरे से मुस्कुरा दी थी। तुम बहुत अच्छी हो बेला, जितना तुम्हारा ज़ाहिर हसीन है उतना ही तुम्हारा बातिन भी खूबसूरत है। देखना अल्लाह पाक तुम्हें ढेरों खुशियों से नवाजेगा। आवी उसका खलूस देख ये बात कहे बगैर नहीं रह सकी थी, जबकि इस दुआ पर ना जाने क्यों उसके चेहरे की खिली मुस्कान फीकी पड़ी थी, जिसे दाऊद जान ने बहुत गौर से देखा था। सर ये लड़की तो बहुत ही खूबसूरत है, क्या करना है इसका? टेबल पर पड़ी एक पंद्रह सोलह साला लड़की की तस्वीर देख उसके ख़ास बंदे माइकल ने आंखों में एक ख़ास चमक लिए तजस्सुस आमेज़ लहजे में पूछा तो इसके बॉस ने अपनी ब्राउन आंखें खोलकर उसकी जानिब देखा, जिसमें सुर्ख लाल डोरे उसके गुस्से का पता दे रहे थे। माइकल पल में सीधा होकर मुकम्मल संजीदगी इख्तियार कर गया था। किसी ने बताया है कि ये लड़की अमेरिका में देखी गई है, ये इसकी पाँच साल पुरानी पिक्चर है, लेकिन मैं वसूक से कह सकता हूँ कि वो आज भी इतनी खूबसूरत है, बल्कि हो सकता है कि वक्त ने उसके चंदन बदन को तराश खराश कर मज़ीद निखार बख्शा हो। तस्वीर पर नज़रें जमाए जमाए उसका लहजा बहकने लगा था। तुम अमेरिका जाओ और मेरे लिए इस लड़की को ढूंढो, जैसे ही ये लड़की मिल जाए इस पर कड़ी नज़र रखना और मिनट की भी देरी किए बगैर मुझे इतला देना।
वो भरपूर संजीदगी से उसे हिदायत दे रहा था जबकि उसका बंदा उतनी ही संजीदगी से उसकी बातें सुन रहा था। सांवले खूबरू नकूश का ये मर्द बेशक अपने अंदर कशिश रखता था लेकिन ये कशिश बस आपको मौत से ही रोशनास करवा सकती थी। अपनी बात के इख्तिताम पर उसने वो तस्वीर लबों से लगाकर माइकल की जानिब बढ़ाई तो उसने अदब से जल्दी सी वो तस्वीर थाम ली थी। अमेरिका पहुंचते ही तुम्हें इस बारे में मज़ीद डिटेल मिल जाएगी। ये तुम्हारा टिकट और अब जाओ और तैयारी करो, रात की फ़्लाइट है तुम्हारी। अपने अज़ली करख्त लहजे में कहते उसने सिगरेट सुलगा कर लबों से लगा ली थी जबकि माइकल खामोशी से टिकट उठाकर रूम से निकल गया था। बहुत जल्द हम मिलने वाले हैं डार्लिंग। बहुत जल्द तुम मेरी बाहों में होगी। तुम्हें लगा होगा कि मैं तुम्हारा पीछा छोड़ दिया है लेकिन ऐसा नहीं हुआ। मैं तुम्हारा साया हूँ और इंसान का साया उसके मरने के बाद ही ख़त्म होता है। नाक मुंह से धुआं मरगोले की सूरत निकाल कर वो अपने ख़यालों में ही उस हुस्न की परी से महव गुफ्तगू था। सुबह नाश्ते के बाद आवी दाऊद के साथ ही यूनी के लिए निकली थी और उसने उसे सख्ती से ताकीद की थी कि छुट्टी के वक्त वो ही इसे लेने आए लेकिन जैसे जैसे छुट्टी का वक्त करीब आ रहा था उसकी बौखलाहट भी अपने अरूज पर पहुंच रही थी। पहले उसने बेध्यानी के सबब प्रोफेसर से डांट खाई फिर यूनी में दो चार लोगों के बाद एक पिलर से भी जा टकराई तो ऐना की फिर यहीं बस हुई। उसने लास्ट लेक्चर के फ़ौरन बाद उसका हाथ पकड़ा और उसे एक तरफ ले आई। अब साफ अल्फाज में फूट दो कि तुम्हारे साथ आखिर मसला है क्या? मतलब आज तुमने बदहवासी के आलमी रिकॉर्ड कायम करने की ठानी है? वो कड़े तेवरों से उससे मुखातिब थी जबकि आवी अंगुश्त शहादत दांतों तले दबाए इस वक्त भी नर्वस सी थी। मैं क्या बताऊं? चेहरा उठाकर उसकी सिम्त देखते वो बेबसी सी गोया हुई तो इसने आवी को बुरी तरह घूरा। सीरियसली आवी, ये भी मैं तुम्हें ही बताऊं कि तुम्हें प्रॉब्लम क्या है? ओह गॉड। उसने गोया अपना माथा ही पीट डाला था। मैं सुबह डी भैयों के साथ यूनी आई थी और उन्हें कहा था कि वो छुट्टी के वक्त मुझे लेने भी खुद ही आएं लेकिन। एक मिनट। ऐना ने झट उसकी बात उचकी। तुम तो अपनी बीवी के साथ आती जाती हो ना तो ये डी भैयो बीच में कहाँ से टपक पड़े? भाई क्या है? वो इस तफ्तीश पर झुंझुलाई। ये तो तुम्हें इल्म होगा कि क्या है। एक मिनट, तुम्हारे पास से मुझे मशकूक वाइब्स आ रही हैं। शराफत से फूटो कि क्या हुआ है। बैग और किताबें एक तरफ घास पर रखते उसने कमर पर हाथ टिकाए बाकायदा एक लड़ाका औरत का रूप धारा था। भाई मुझे बीबी के साथ आते हुए शर्म आ रही थी। वो धीरे से मिनमिनाई थी।
शर्म किसी खुशी में आ रही थी भई, वो कौन सा तुम्हारे शौहर हैं जिससे तुम शर्मा रही हो? शौहर नहीं हैं लेकिन बनने तो वाले हैं ना। वो अपनी रो में एकदम बोल पड़ी और फिर जल्दी से दांतों तले अपनी ज़ुबान दाब ली। साथ दोनों हाथ चेहरे पर रख लिए लेकिन धड़म की आवाज़ के साथ ही उसने घबरा कर चेहरे से हाथ हटाए तो ऐना को घास पर चत पड़े देख वो बौखला कर अपना बैग और नोट्स स्टेप पर पटकती उसकी जानिब बढ़ी थी। उसी वक्त जिमी भी वहाँ आया था और इस सिचुएशन पर भी परेशान होता घुटनों के बल ऐना के करीब बैठा था। अब इस सिचुएशन कुछ यूँ थी कि ऐना के दाएं बाएं आवी और जिमी थे जबकि उनके अतराफ़ आधी यूनी इकट्ठी हो चुकी थी। क्या हुआ है ऐना को? अरे कोई पानी लाओ, अरे थोड़ा दूर तो हो, उसे हवा तो लगने दो, अरे कोई एम्बुलेंस को कॉल करो। गर्ज़ जितने मुंह उतनी बातें थीं। ऐना को क्या हुआ है, प्लीज़ होश करो ऐना। वो पल में रूहान सी हुई थी। ये लो इस पर पानी छिड़को। किसी स्टूडेंट ने उनकी जानिब पानी की बोतल पकड़ाई तो ऐना एक झटके से उठ बैठी। मैं कोई पोता हूँ जो मुझ पर पानी छिड़का। वो सख्त बुरा मनाती उठ बैठी तो सब शुक्र अदा करते एक एक करके वहाँ से निकलते चले गए। अब बस आवी और जिमी ही उसके पास बैठे उसे खा जाने वाली नज़रों से घूर रहे थे। ये क्या बदतमीज़ी थी, यूँ कोई करता है भला? जिमी के खफा होने पर उसने आवी को घूरा था। ये सब इसकी वजह से हुआ है, इसने मुझे इतना ख़तरनाक शॉक दिया कि मैं संभल ही ना सकी। व्हाट? आवी ने क्या शॉक दिया तुम्हें? उसने हैरान परेशान होते आवी की रंग उड़ी शक्ल देख ऐना से सवाल किया तो आवी की नज़रों ने ऐना को इल्तजाई नज़रों से यूँ देखा जैसे कुर्बानी का बकरा कसाई को देखता है। कुछ नहीं, वो हमारा पर्सनल मैटर है। उसने झट दामन झाड़ा तो जिम्मी मुंह बनाता उठ खड़ा हुआ। जब तुम्हें मुझसे कुछ छुपाना हो तो वो फ़ौरन पर्सनल मैटर हो जाती है बात। वो नरूठेपन से बोलते जाने को कदम बढ़ा गया तो ऐना जल्दी से अपनी चीज़ें समेट उसके पीछे दौड़ी, लेकिन जाने से पहले चेहरे पर हाथ फेर कर उसे धमकाना नहीं भूली तो आवी ने मस्कीन सी शक्ल बना ली। मुझे मोहब्बत क्या हुई, मैं तो बेचारी ही बन गई। उसने मुंह लटकाते हुए अपनी चीज़ें समेटी और ख़ुद भी उनके पीछे ही हो ली। आवी अभी वो चंद कदम ही चली होगी कि बदर जान की भारी खूबसूरत आवाज़ उसके कानों में पड़ी तो उसके पैर ज़ंजीर हो गए। डी भैयो यार कभी मेरी भी सुन लिया करो। वो बेबसी से बड़बड़ा कर उससे गायबाना खफा हुई। आवी कहाँ गुम हो, मैं बुला रहा हूँ तुम्हें। अपने शोल्डर पर बदरजान के हाथ का लम्स और फ़िक्र में डूबी आवाज़ पर वो पल में उछल पड़ी थी।
क्या मैंने करंट मारना शुरू कर दिया है? बज़ाहिर संजीदगी से उससे ये बात पूछते उसने शोखी से उसकी बीवी ब्लू आइज़ में झांका तो वो सिरस से अपनी नज़रें झुका गई। वो कहाँ इन बदलती पुरशौख नज़रों की ताब ला सकती थी। उसकी लंबी खमदार पलकों की चिलमिल ने उसकी आंखों के रंग छुपा लिए, लेकिन वो अपने चेहरे के खिलते रंग छुपाने से कासिर रही। उसका गुलाबी चेहरा ज़रा सी कुर्बत पर सुर्खी माइल हुआ था। ना करो आवी, बंदा बशर का दिल नाजुक है। इतने सितम ये नन्हा सा दिल बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। जब उसने मज़ीद नर्वस होते अपना ऊपरी लब दांतों तले दबाया तो बदरजान ने झट दिल के हाथों मजबूर होते इस ज़ालिमाना कार्रवाई से रोकने के लिए उसका होंठ नरमी से उसके दांतों से आज़ाद करवाया तो उसके दहकते लम्स को अपने लबों पर महसूस करते उसकी सांसें सीने में बढ़ने घटने लगी, जबकि चेहरा सुर्ख अंगारा होकर भाप छोड़ने लगा। आवी, मुझे मजबूर मत करो कि मैं हर शय फरमा आवी, मुझे मजबूर मत करो कि मैं हर शय फरामोश करता तुम्हारे चेहरे के हसीन रंग अपने लबों से चुन लूँ। उसकी जानलेवा सरगोशी और कान के ऊपरी लब पर उसके लबों की सरसराहट पर उसका वजूद बेजान पड़ा तो उसके हाथ से बुक्स और नोट्स छूट कर उन दोनों के पैरों में आन गिरे तो वो बिदक कर उससे दूर हुई और जल्दी जल्दी झुक कर चीज़ें समेटने लगी, लेकिन अपनी बदहवासी में उसके शोल्डर पर टिका बैग भी फिसल कर ज़मीन बोस हो गया। बदरजान ने उसकी घबराहट महसूस करते अपनी मुस्कुराहट दबाई और दो चुटकियों से पैंट थोड़ी सी ऊपर करता खुद भी पंजों के बल उसके सामने बैठ गया। बीबी प्लीज़ आप उठे नीचे से, मैं कर लूँगी। उसे यूं ज़मीन पर बैठा देख उसे थोड़ा भी अच्छा महसूस नहीं हुआ तो वो झट से बोल पड़ी, देख रहा हूँ कि तुम कर रही हो, लेकिन मैं बस तुम्हारी हेल्प कर रहा हूँ। उसका एतराज़ मुस्तरद करते वो सब चीज़ें समेट कर उठ खड़ा हुआ और दूसरे हाथ की हथेली उसके सामने फैला दी। आवी ने बैठे से गर्दन उठाकर उस सल्तनत के बादशाह को देखा जो इसके लिए झुक भी सकता था। काई कलर के कोट पैंट में मलबूस वो हुस्न यूसुफ की मिसल उसे मबहूत कर गया था। वो सांसें रोके हर शय से बेनियाज बस उसके वजीह चेहरे को निहारे जा रही थी। जारी है। जी तो रीडर्स, कैसी लगी आपको एपिसोड एट और नाइन? मुझे तो बहुत मज़ा आया इसको रीड करते हुए और फाइनली जो है आवी अपनी मोहब्बत का इजहार कर चुकी है। और आपको क्या लगता है कि क्या बेला शेख उबैद से शादी कर लेगी या फिर दाऊद कोई स्कीम लड़ाकर इस शादी को रोक देगा? ये सब जानने के लिए इंतज़ार कीजिएगा एपिसोड टेन का, जो कि इंशाल्लाह बहुत जल्द हम लेकर आ रहे हैं आपके लिए classic entertainment premium channel पर। अब दीजिएगा इजाज़त, आपसे मुलाकात होगी एक नई एपिसोड के साथ। तब तक अपना ढेर सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।